So good morning guys, और current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, स्वास्थ्य मंत्रालय के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा राजेश भूषण को। और स्वास्थ्य मंत्री कौन है हमारे? डॉक्टर हर्षवर्धन है। अर्थ साइंस मिनिस्ट्री भी इन्हीं के पास है। चांदनी चौक दिल्ली इनका निर्वाचन क्षेत्र है। फिर किस वर्ष तक भारत में अपनी स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता का 60% रिन्यूएबल एनर्जी से करेगा भारत? तो आंसर होगा 2030 तक। मतलब जितनी भी बिजली प्रोड्यूस होती है भारत में 2030 तक कहा गया है कि जितनी भी बिजली प्रोड्यूस हो रही है उसका 60% रिन्यूएबल एनर्जी से आएगा, अक्षय ऊर्जा से आएगा, जैसे कि सोलर हो गया, विंड हो गया, इन सबसे आएगा। और 2030 से आपको याद भी होगा रेलवे ने भी कहा है कि वो अपने आप को पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड विद्युतीकृत कर लेगा 2030 तक। फिर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के उपाध्यक्ष किसे बनाया गया था? अनीता डेफ्रेंट्स को। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात करेंगे, हेडक्वार्टर मिलेगा लाउजेन स्विट्जरलैंड में। प्रेसिडेंट है थॉमस बक। और अभी हमने पढ़ा भी था 2022 में जो डकार यूथ ओलंपिक है वो कब तक स्थगित कर दिया गया उनको 2026 तक के लिए। फिर है इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता को। और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा चेन्नई में। और इसकी टैगलाइन है good people to grow with. और मैंने हमेशा आपको बताया है good people to bank with किसकी टैगलाइन है? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की। फिर एक किस देश ने थ्री डी प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन का सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा रशिया ने। फिर है किसने एमएसएमईज के लिए रीस्टार्ट इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा मुथूट फिनकॉर्प ने। तो एमएसएमई क्षेत्र के व्यवसायों को फिर से शुरू करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है। फिर BRICS chamber of commerce and industry के मानद सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा साहिल सेठ को। इनके अलावा टीना डाबी को भी नियुक्त किया गया है। टीना डाबी तो आप नाम जानते ही होंगे, 2016 की सिविल सर्विसेज परीक्षा को टॉप किया था इन्होंने। फिर टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस ने किसे अपना एमडी सीईओ नियुक्त किया? तो आंसर होगा नवीन ताहिलानी को, नवीन ताहिलानी। और है अमेरिका के लिए उड़ान संचालित करने वाला भारत का पहला घरेलू एयर कैरियर कौन सा बना? स्पाइस जेट बना है, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको गुरुग्राम में और इसके सीईओ हैं अजय सिंह। फिर है भारत किस देश से हैमर नाम के गतिरोध मिसाइल खरीद रहा है? तो आंसर होगा फ्रांस। और ये मध्यम दूरी की एयर टू ग्राउंड हथियार है। और हैमर का मतलब होता है H A double M E R, highly agile modular munition extended range. बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज, ये हमारा पजल का आज आखिरी वीडियो होगा, तो चलिए इसे तो कंप्लीट करते हैं, बढ़ते हैं आगे।
फिर है किसे विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा रतन लाल को। भारतीय मूल के अमेरिकी मृदा वैज्ञानिक हैं ये रतन लाल। और ये जो विश्व खाद्य पुरस्कार है इसे कृषि क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। फिर है medal of the order of Australia से सम्मानित किया गया था किसको? शोभा शेखर को। और इसी तरह से आपको याद होगा ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया जो कि ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, वो दिया गया था किरण मजुमदार शॉ को, और ये अवार्ड पाने वाली वो चौथी भारतीय बनी थी। फिर एक किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जगन्नाथ चेदुडु योजना शुरू की है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश की सरकार ने। इसमें क्या होगा, जो टेलर्स हो गए, जो नाई वगैरह हो गए, जो वॉशरमैन वगैरह हो गए, उनको दस हजार रुपये तक की सहायता मिलेगी, पर उनकी साठ साल से उम्र कम होनी चाहिए। फिर एम एच आर डी की N I R F ranking आई थी, उसमें कौन सा विश्वविद्यालय टॉप पे रहा ओवरऑल रैंकिंग में? तो आंसर होगा आई I T Madras. और एम एच आर डी मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक। और वैसे भी नई जो शिक्षा नीति आई थी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, उसमें हमने पढ़ा भी था, अब इस मंत्रालय को एजुकेशन मिनिस्ट्री के नाम से जाना जाएगा। फिर फिलीपींस में किसे भारत के अगले राजदूत के रूप में यानी कि एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा शंभू एस कुमारन। फिलीपींस की बात कर लें तो कैपिटल मनीला है, करेंसी है पीसो और प्रेसिडेंट है रॉड्रिगो ड्यूटर्टे। फिर दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म ये किस स्टेशन पे बन रहा है? तो आंसर होगा हुबली स्टेशन। ये आपका कर्नाटक में है और इस जो आ, सबसे बड़ा मतलब सबसे लंबा जो प्लेटफॉर्म होगा इसकी लंबाई है 1400 मीटर। वर्तमान में बात करेंगे तो गोरखपुर रेलवे स्टेशन पे सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है जिसकी लंबाई है 1366 मीटर। फिर जी आर ए सी ने यानी कि गार्डन रिच शिप बिल्डर्स ने फास्ट पेट्रोल वेसल श्रृंखला का पांचवा और आखिरी पोत भारतीय तटरक्षक बल को सौंप दिया, इसका नाम क्या है? आंसर होगा आईसीजीएस कनकलता बरुआ। फिर है डीएसआरवी यानी कि deep submergence rescue vehicle complex का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो आंसर होगा वियतनाम में। तो ये गहरे पानी में बचाव कार्यों में मदद करेगा। फिर है एमफेस ने संपर्क रहित एटीएम निकासी सक्षम बनाने के लिए समझौता किया, कॉन्टैक्टलेस एटीएम बनाने के लिए समझौता किया किसके साथ? मास्टर कार्ड के साथ में। और यूएसए के बाद भारत दूसरा देश होगा जो इस तरह के कॉन्टैक्टलेस एटीएम अवेलेबल करवा रहा है। फिर बाल मजदूरी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया गया, यानी कि world day against child labour? तो आंसर होगा 12 जून को। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के current affairs को रिवाइज करते हैं। तो पहला प्रश्न है, किस राज्य के हरमल मिर्च को जीआई टैग मिला है? तो आंसर होगा गोवा। ये हरमल चिली के अलावा इसके मोयरा बनाना और खाजे जो कि एक तरह का स्वीट है उसको भी जीआई टैग मिला है। और अभी आपको याद होगा इसी साल की स्टार्टिंग में गोवा के खुला चिल्ली को भी जीआई टैग मिला था, जो कि पहला प्रोडक्ट था गोवा का जिसको जीआई टैग मिला था।
जी आई स्टोर ये आपके गोवा में ही है, ये भी याद रखना। फिर है किस राज्य सरकार ने कर्म सारथी प्रकल्प योजना शुरू की है? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल सरकार ने। फिर है ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति की सूची में मुकेश अंबानी कौन से नंबर पे रहे? चौथे स्थान पे रहे। पहले नंबर पे अमेजन के जेफ बेजोस, सेकंड पे बिल गेट्स और थर्ड पे है मार्क जकरबर्ग। फिर है फोर्ब्स के द्वारा जारी 2020 के सबसे महंगे एक्टर्स की सूची में टॉप पे रहे कौन? ड्वेन रॉक जॉनसन, जिन्हें आप द रॉक के नाम से जानते हैं, पहले रेसलर हुआ करते थे ये। और टॉप टेन में एकमात्र भारतीय एक्टर हैं अक्षय कुमार, छठवें स्थान पे हैं ये। फिर आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए किस नाम से एक सर्विस शुरू की है? तो आंसर होगा पॉजिटिव पे के नाम से। फिर किस राज्य सरकार ने अरुणोदय स्कीम शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा असम की सरकार ने। फिर सबसे बड़े आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों के संग्रहालय का निर्माण किस राज्य में किया जाएगा? तो आंसर होगा गुजरात में किया जा रहा है ये। फिर रॉकेट इंजन का विकास और परीक्षण करने वाले पहली भारतीय प्राइवेट कंपनी कौन सी बनी? तो आंसर होगा स्काई रूट एरोस्पेस। और ये जो three D printed rocket engine है इसका नाम रमन रखा गया है, भारतीय साइंटिस्ट थे सीवी रमन, उनके नाम पे। फिर संसद के लोकसभा के अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए कौन सी विदेशी भाषा शुरू की गई है? तो आंसर होगा फ्रेंच। फ्रेंच के बाद में जर्मन वगैरह, स्पेनिश और रशियन और दूसरी महत्वपूर्ण विदेशी भाषाओं के पाठ्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे। फिर किस राज्य सरकार ने वाई एस आर चेयुथा योजना शुरू की? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश की सरकार ने। वाई एस आर से ही आप समझ गए होंगे, या आंध्र प्रदेश इसका आंसर होगा। महिलाओं को सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने के लिए इसमें उन्हें बैंक जो है, बैंक से पिचहत्तर हजार रुपये तक का लोन दिया जाएगा। फिर है आई सी आर आई ई आर यानी कि Indian Council for Research on International Economic Relations का नया अध्यक्ष बनाया गया प्रमोद भसीन को। फिर है किस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ने इतना आसान है नाम का एक विक्रेता अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा अमेजन ने। तो जो विक्रेता अभी अमेजन प्लेटफॉर्म से नहीं जुड़े हैं उनके लिए है ये अभियान। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है 2019 के लिटरेचर का नोबेल प्राइज विजेता कौन रहे? तो आंसर होगा पीटर हैंडके। और 2017 के लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार किसने जीता था, याद है क्या आपको? काजुओ इशिगुरो ने। और अभी इनका नाम न्यूज में भी था। क्यों न्यूज में था? क्योंकि अभी इन्होंने एक नॉवल लिखा है जिसका नाम है क्लारा एंड द सन, जिसे अगले साल मार्च में लॉन्च किया जाएगा। फिर किर्गिस्तान की कैपिटल क्या है? बिश्केक है। इसकी करेंसी तो सोम है। प्रेसिडेंट है सोरोनबाई चीनबेकोव, सोरोनबाई चीनबेकोव। और अभी इसके नए प्रधानमंत्री भी बने कुबाटबेक बोरोनोव। फिर है पिचहत्तरवीं यानी कि seventy fifth United Nation General Assembly के नए अध्यक्ष कौन है? वोल्किन बोजकिर, अभी नए बने ये, ये टर्की से हैं। और अभी हमने पढ़ा भी था यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का अस्थायी सदस्य बना है भारत दो साल के लिए। फिर है मास्क दिवस किस राज्य ने अभी मनाया था? ये कर्नाटक ने मनाया था। और कब मनाया था तो वो भी याद रखो, 18 जून को। मास्क वगैरह सैनिटाइजर वगैरह के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया था। फिर एक गरीब कल्याण रोजगार अभियान किस राज्य से लॉन्च किया था अभी मोदी जी ने? तो आंसर होगा बिहार से। तो घर लौट रहे प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए अभी 20 जून की बात है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने बिहार के खगड़िया जिले के तेलिहार गांव से इसको लॉन्च किया था। और ये जो अभियान है ये छह राज्यों के 116 जिलों में 125 दिनों तक चलेगा। अब वो छह राज्य कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उड़ीसा, झारखंड और बिहार। फिर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में मिलेगा। फिर बताओ एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? यह है मनीला, फिलीपींस में। और अभी फिलीपींस में भारतीय राजदूत भी बने थे, इंडियन एम्बेसडर कौन? शंभू एस कुमारन। और एशियन डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष का नाम बताओ, मसातसुकु असाकावा है। और वाइस प्रेसिडेंट अभी बने थे Ashok Lavasa, Asian development bank के, ये भी याद रखो। फिर बीसीसीआई के अध्यक्ष का नाम क्या है? बीसीसीआई के अध्यक्ष का नाम है Sourav Ganguly, thirty ninth number के बने हैं अभी ये। बीसीसीआई मतलब होता है board of control for cricket in India. और सौरव गांगुली से क्या याद आता है? अभी टोक्यो ओलंपिक में भारत के गुडविल एम्बेसडर बनाया गया है इनको। बीसीसीआई के सचिव हैं जय शाह। और अभी बीसीसीआई के लोकपाल जो है ना डीके जैन, उनका एक साल का कार्यकाल भी बढ़ाया गया था। फिर बहरीन की कैपिटल क्या है? बहरीन की कैपिटल है मनामा। और बहरीन की करेंसी पूछूंगा तो बहरीन दिनार है। और अभी बहरीन में भारतीय राजदूत कौन बने थे बताओ? पीयूष श्रीवास्तव बने थे, याद रखना। और याद रखना बहरीन में चौथे एशियाई युवा पैरा खेल भी होंगे 2021 में। फिर डिफेंस सेक्टर में एफडीआई को 50% से बढ़ा के कितना कर दिया गया? 74% कर दिया गया। और एफडीआई से कुछ और क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ। अभी अंकटाड की रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया था कि भारत 2019 में एफडीआई प्राप्त करने के मामले में नब्बे पोजीशन नब्बे पोजीशन पे रहा। और भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है, फॉरेक्स रिजर्व है, वो 500 बिलियन डॉलर के पार पहुंच गया था। पहली बार 500 बिलियन डॉलर को क्रॉस किया था। तो सबसे ज्यादा विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों में भारत पांचवें स्थान पर रहा था। और बाकी अगर मैं आपसे पूछूं 2019-20 में सबसे ज्यादा एफडीआई किस देश से आया, तो सिंगापुर से आया है, 14 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर आया था। तो वो डेटा नहीं, आप ये याद रखो किस देश से आया था, तो सिंगापुर से आया था। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न क्या है? इंटरनेशनल ओलंपिक डे, ये कब मनाते हैं? तेईस जून को मनाते हैं। फिर है एमएसएमई डे, ये हम 27 जून को मनाते हैं। और एमएसएमई मंत्री हमारे हैं नितिन गडकरी जी, जिनका निर्वाचन क्षेत्र नागपुर है। और अभी एमएसएमई मंत्रालय में नए सचिव भी बने थे, सेक्रेटरी, क्या नाम है? अरविंद कुमार शर्मा है। फिर है नेशनल स्टैटिस्टिक डे, ये हम मनाते हैं 29 जून को। और एक वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे भी होता है जो हम 20 अक्टूबर को मनाते हैं हर पाँच साल में। पहले 2010 में मनाया, फिर 2015, अब 2020 में। फिर है नेशनल डॉक्टर डे, ये मनाते हैं 1 जुलाई को। और 1 जुलाई को आपको याद होगा राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस भी मनाया जाता है। और 1 जुलाई को एक और डे मनाते हैं, chartered account day, national chartered account day मनाते हैं। फिर है वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे, ये 2 जुलाई को मनाया था हमने। इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव यानी कि सहकारिता दिवस 4 जुलाई को मनाया गया। फिर है विश्व जनसंख्या दिवस ये जुलाई का सबसे इंपॉर्टेंट डे है, 11 जुलाई को मनाया। फिर है विश्व युवा कौशल दिवस यानी कि वर्ल्ड यूथ स्किल डे, ये 15 जुलाई को मनाया है, जिसकी थीम थी skills for a resilient youth. फिर अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस, डे ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस, 17 जुलाई को मनाया। फिर है नेल्सन मंडेला डे, ये हमने मनाया 18 जुलाई को। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो, और आज ही हमारा रिवीजन में लास्ट वीडियो है। आज आपको होमवर्क वाले क्वेश्चन भी नहीं मिलेंगे क्योंकि अब कल से हम इसको कंटिन्यू नहीं करेंगे, डिसकंटिन्यू कर रहे हैं हम इसको। और आज आपको होमवर्क वाले क्वेश्चन भी नहीं मिल पाएंगे क्योंकि आज ही हमारा लास्ट वीडियो रहेगा इसका। और देखिए आप लोग बाद में मुझसे कमेंट करके पूछोगे एक एक स्टूडेंट की क्या हुआ कैसे हुआ, तो सबको कमेंट करना तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा। मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ, और बताना कि आप लोग जानते ही हो इन वीडियोस चल नहीं पा रहे हैं, ये वीडियोस को रेस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है। काफ़ी महीनों से इस पर मैं मेहनत कर रहा हूँ, सिर्फ मेरी मेहनत ही इनपुट में जा रही है, आउटपुट में मुझे कोई रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है। बीच में भी हमने इसको बंद करने का प्लान किया था, लेकिन आप में से कुछ स्टूडेंट्स ने कहा कि आपको बेनिफिट हो रहा है इससे, तो हमने इसको फिर भी कंटिन्यू किया कि चलो मुझे व्यूज़ नहीं मिल पा रहे हैं, व्यूज़ नहीं बढ़ पा रहे हैं, लेकिन आप लोगों को बेनिफिट हो रहा है तो चलो इसको कंटिन्यू करते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी हमने 3-4 महीने इसको और कंटिन्यू करा, लेकिन कोई फ़ायदा कोई बेनिफिट नज़र नहीं आ रहा है। आप देख सकते हैं खुद ही, आप देखिए, थोड़ा सा सोचिए। उसके अलावा भी मैंने आप लोगों से कहा था कि चलो व्यूज़ नहीं बढ़ पा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम से कम आप स्टूडेंट्स जो इस वीडियो को देखते हैं, आप जो इसे पसंद करते हैं, अगर अपनी CRACK EXAM एप्लीकेशन पे आपको कोई एडवर्टीजमेंट वगैरह दिखता है तो एक आध बार आप उस पर क्लिक ज़रूर कर दिया करें, दिन में एक आध बार खोल करके, जब भी आप उसको खोलते हैं, क्विज वगैरह लगाते हैं। लेकिन अगर आप लोग उसमें भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि उसमें भी कोई बेनिफिट नहीं मिल पा रहा है, सच बात तो यही है, तो बहुत दिल दुखता है क्योंकि बिना सपोर्ट के तो मैं कब तक कर पाऊँगा। चलो मैं आप लोगों की बात समझता हूँ, आप लोग कहते हो कि आप लोग शेयर वगैरह करते हो, व्यूज़ वगैरह फिर भी नहीं आते हैं, तो उसमें आप भी क्या कर सकते हो, लेकिन कम से कम अपनी एप्लीकेशन में जो एडवर्टीजमेंट दिखते हैं वहाँ पे तो आप क्लिक कर सकते हो। मुश्किल से मैं मानता हूँ एक आध मिनट आपका लग जाएगा। मुझे भी आपके लिए वीडियो तैयार करने में घंटों लग जाते हैं, मुझे भी आउटपुट नहीं मिल रहा है इन वीडियो से, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ ना, तो कम से कम हम एक आध मिनट तो दे ही सकते हैं ना। एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करना है या अगर कोई चल रहा है तो उसे देख लेना है, मुश्किल से आपका एक मिनट खर्च होगा, लेकिन फिर भी आप नहीं करोगे सपोर्ट तो कैसे काम चलेगा। प्लीज़ थोड़ा सा आप सोचिए ना, अपने आप को मेरी जगह रख के सोचिए, तब आप समझ पाएंगे। तो अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे और अगर आउटपुट में थोड़ा बहुत रिजल्ट मुझे दिखता है तो हम इसे फिर से कंटिन्यू करेंगे, तब तक के लिए हम इसे डिसकंटिन्यू रखेंगे। आप सभी लोग समझदार स्टूडेंट हैं, उम्मीद करूंगा मुझे ब्लेम करने की जगह आप मुझे समझेंगे। तब तक के लिए thank you guys.